Hello everyone, hope you all are good. I am again here with new video and a very very important content. जब भी घर में शादी फिक्स होती है, कोई भी wedding फिक्स हो जाती है, तो उसके बाद सबसे बड़ा कंफ्यूजन कि कितना खर्चा आएगा शादी करने में, कहाँ कहाँ पे खर्चे आएंगे, कैसे बजट बनाया जाए। देखिए, शादी में मैक्सिमम का कोई लिमिट नहीं है। मैक्सिमम आप फाइव स्टार वेन्यू और उससे भी ऊपर जा सकते हैं। डेकोरेशन में आप कितना भी ले सकते हैं, आप पचास हज़ार की डेकोरेशन भी ले सकते हैं, आप पचास लाख की डेकोरेशन भी ले सकते हैं। Same is the case with events, artist. Artist singer है तो आप आठ हज़ार का सिंगर भी बुक कर सकते हैं और आप आठ लाख अस्सी लाख तक का भी बुक कर सकते हैं। एवरेज wedding या एक डिसेंट wedding का मतलब हुआ जितना कि एक middle class फैमिली या upper middle class family afford कर सकती है, हम एक उस लेवल की wedding की बात करते हैं। मैक्सिमम का देयर इज़ नो लिमिट। और जब भी हम wedding के बजट की बात करते हैं, हम wedding का बजट कैलकुलेट करते हैं कि कितना खर्चा आएगा, तो तीन बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें जो आपके पास होनी चाहिए। पहला, आपकी शादी में नंबर ऑफ़ गेस्ट कितने होंगे, आपकी गेस्ट लिस्ट रेडी होनी चाहिए। एक टेंटेटिव फिगर होना चाहिए, फिर थोड़ा बहुत तो प्लस माइनस चलता है कि वो हंड्रेड होंगे या टू हंड्रेड होंगे, आप एक ऐसा वर्किंग कर लीजिए। सेकंड कि आपके कितने लोकल और कितने आउट स्टेशन गेस्ट हैं। आउट स्टेशन गेस्ट जिनके लिए हमको स्टे बुक करना है या होटल बुक करना है, तो वो आपके पास नंबर्स होना चाहिए। थर्ड इंपॉर्टेंट थिंग इज़ कि कितने इवेंट हमें ऑर्गेनाइज करने हैं, कितने इवेंट। एक wedding तो आपका मेन इवेंट हो गया, बट wedding के साथ बहुत सारे इवेंट्स हो जाते हैं। कहीं एक दिन पहले संगीत करना है, सगन करना है, या फिर आपका ये रिंग सेरेमनी होना है, या आपका मॉर्निंग में मेहंदी भी होना है, हल्दी भी होना है, तो कितने नंबर ऑफ़ इवेंट्स होंगे। और फिर बहुत सारी चीज़ें होती हैं कि ब्राइड साइड कौन से इवेंट का खर्चा उठाएगी, ग्रूम साइड कौन से इवेंट का खर्चा उठाएगी, या दोनों लोग म्यूचुअल कर रहे हैं, या सारा अरेंजमेंट सिर्फ ब्राइड साइड वाले को करना है, या सारा सिर्फ ग्रूम साइड वाले को करना है। इन सारे पॉइंट्स में काफ़ी हेजिटेशन लगता है कुछ लोगों को, लेकिन बेटर वही है कि आप बहुत अच्छे से उसको क्लियर करके चलें, दोनों पार्टी डिस्कस कर लें कि हमें कितना बजट लेके चलना है, कितने बजट में पूरी wedding करनी है, कितना आप कर रहे हो, कितना हम कर रहे हैं, तो उसके बाद ही आपके लिए सारी बुकिंग बहुत ईजी हो जाएगी। चलिए अब हम एक एक करके वो सारे पॉइंट्स कवर कर लेते हैं जो हमारा wedding का मैक्सिमम बजट लेते हैं। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे वेन्यू बुकिंग। और जो भी हम वेन्यू, होटल या रिजॉर्ट बुक कर रहे हैं, तो वो जो भी कोटेशन हमें दे रहे हैं उसमें क्या-क्या होता है आपका, वो आपसे पर प्लेट चार्ज करेंगे इवेंट्स का, जो भी आपका wedding होगा या संगीत होगा, वो पर प्लेट में आपका इंक्लूड होता है वेन्यू का rental plus food. Average wedding की बात करके चल रहे हैं तो वो बजट कहीं आपका होना चाहिए जिस भी वेन्यू में आप जा रहे हो, वो आपका फिफ्टीन हंड्रेड पर प्लेट से लेके ट्वेंटी फाइव हंड्रेड पर प्लेट के बीच में ही होना चाहिए। मतलब एक आपका two thousand, twenty two hundred, twenty three hundred इस तरह का जो भी चार्ज कर रहे हैं, तो वहाँ पे हम एक डिसेंट wedding कर सकते हैं अच्छे वेन्यू से, हमारा बजट भी बहुत ऊपर नहीं जाएगा।
Let's take an example. हम एक एग्जाम्पल लेके चल रहे हैं कि हमारे यहाँ wedding फिक्स हुई है। Day one we need forty rooms and sangeet event for about hundred guest, और डे टू हमारा हल्दी है फॉर अबाउट 150 गेस्ट जिसमें लंच होगा। फिर आपका wedding है अबाउट 200 गेस्ट और हमें डे टू में रूम्स हमारे रिवाइज होकर 40 की जगह 50 हो जाएंगे। ठीक है, ये हमारा एक, आ, एक एग्जाम्पल या एक क्वेरी हम लेके चलते हैं। तो इसका बजट अब हम कैसे कैलकुलेट करेंगे? डे वन में 100 है, फिर आपके 150 गेस्ट हैं, फिर आपके 200 गेस्ट हैं, यानी 100, 150, 250 प्लस 200। तो एक एवरेज कैलकुलेट करने के लिए हम कर सकते हैं कि 450 इंटू 2000। 2000 हम जो बोल रहे हैं उसमें हो सकता है संगीत का मेन्यू हमारा 1800 का हो, लंच हमारा 1500 का ही हो और wedding का हमारा 23 या 2400 का हो। तो हमने एक टेंटेटिवली या एवरेज लेके 2000 से, जो कि हमें ईजी हो जाएगा कैलकुलेट करना, तो हम इस तरह से कर सकते हैं। तो 100 plus 150 plus 200 is equal to 450। अगर हम ऑन एन एवरेज लेके चल रहे हैं 2000 पर प्लेट, तो आपका ये 9 लाख हो गया। तो ये कॉस्ट आपकी जो 9 लाख हो गई, ये इवेंट की कॉस्ट हो गई जो आपको वेन्यू को पे करनी है। एक एवरेज wedding के लिए आपका रूम का कॉस्ट कितना होना चाहिए? It can be somewhere in between 3000 to 5000, उससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए, अदरवाइज आपका बजट फिर एक्सीड कर जाएगा। अब हम रूम्स का कैलकुलेट करते हैं। डे वन हमारे 40 रूम्स हैं, डे टू हमारे 50 रूम्स हैं, टोटल 90 रूम्स हो गए। 90 रूम्स अगर फॉर एग्जाम्पल उसका 3500 फेयर है या रेंट है रूम का। अब आपने वेन्यू की बैंक्वेट बुकिंग कर दी, आपने रूम्स बुक कर दिए, सारी मील्स बुक कर दी। अब आते हैं डेकोरेशन पे। डेकोरेशन के अगर मैं कॉस्ट का आपको आइडिया दूं एक एवरेज wedding के लिए, एक बजट wedding के लिए, तो आपका indoor decoration it starts from 50,000। जैसे कि मैंने पहले भी बोला है, मैक्सिमम की कोई लिमिट नहीं है। 50,000 में you can have an entrance, you can have an stage, table, centre pieces, एक फोटो बूथ, मंडप, आप ये सारी चीज़ें ले सकते हैं। उसके बाद आप क्या-क्या डिज़ाइन चूज़ करते हैं उस पर डिपेंड करता है कितना फ्लोरल ले रहे हैं, कितनी लाइटिंग ले रहे हैं, कौन सी थीम ले रहे हैं, तो उसके हिसाब से वो बढ़ सकता है। फिर अगर आपका आउटडोर wedding है या आउटडोर इवेंट है तो वो आपका स्टार्ट ही आपका 1.25 या 1.5 लाख से होगा। मतलब जस्ट डबल तो आप मान के चलिए इंडोर से आउटडोर का डेकोर, क्योंकि उसमें आपके लाइट का बहुत ज़्यादा हो जाता है, प्लस आपको टेंटिंग काम बढ़ जाता है कि फूड है तो फूड के ऊपर आपको कवरिंग देना है, लाउंजेस बनाने हैं या कुछ फर्नीचर एड ऑन करना है, तो मोर देन डबल आप लेके चलिए इंडोर से आउटडोर का डेकोर। तीन इवेंट हैं, अगर हमने माना कि हमारा संगीत इवेंट इंडोर है, उसका हमने ऐड कर लिया 60,000 आपका संगीत का जो डेकोर है। उसके बाद हमारा हल्दी इवेंट है, हल्दी का हमारा ओपन होगा या इंडोर होगा, ज़्यादा डेकोरेशन नहीं होता है, तो फिर भी हम एक 50,000 आप उसका लेके चल सकते हैं। wedding है, wedding आउटडोर है तो लाइटिंग वाइटिंग वो आपका 1.5 से 2 लाख तक आ जाता है, जैसे मैंने बताया, तो हम 1,50,000 भी लेके चलते हैं। ये हमारा हो गया तीनों इवेंट के डेकोर का, मतलब इन बिटवीन 2.5 टू 3 लाख आप मान सकते हैं कि तीनों इवेंट का आपका डेकोरेशन का कॉस्ट आएगा। उसके बाद हम आ जाते हैं इवेंट्स या एंटरटेनमेंट पार्ट पे, जिसमें आप कुछ नहीं तो मिनिमम डीजे और म्यूज़िक तो आप तीनों इवेंट में लेंगे। अगर हम तीनों इवेंट का कैलकुलेट करके चलते हैं डीजे तो fifteen thousand per event for sangeet and wedding आप लेके चल सकते हो, हल्दी के लिए टेन थाउजेंड आप ले सकते हो। तो ये फोर्टी थाउजेंड टोटल हो गया तीनों इवेंट का आपका डीजे साउंड म्यूजिक का, ये आपका, ये आप एड ऑन कर सकते हो इसमें। हमारे पास अब कॉस्ट आ गई है जो हमारा वेन्यू बुकिंग है, जिसमें कि हमारा पर प्लेट चार्जेस है for all the three events, फिर हमारा रूम्स के जो चार्जेस हैं डेट इंक्लूड्स ब्रेकफास्ट, फिर आपका तीनों इवेंट का डेकोर इसमें हमने डिस्कस कर लिया है, और तीनों इवेंट में डीजे साउंड ये हमने इंक्लूड कर लिया है इसमें। अब एडिशनल कॉस्ट में आपका फोटोग्राफी है, जिसका कॉस्ट आप एक अगर आजकल इसमें भी कोई लिमिट नहीं है, सिनेमेटोग्राफी चल गई है आपकी, तो इसमें अगर आप एक एवरेज लेके चलते हैं तो आप मान के चलिए sixty thousand for wedding event, सिर्फ wedding की मैं बात कर रही हूँ, एक अच्छी फोटोग्राफी का, इससे कम आपको नहीं मिलेगा। जिस wedding का हम डिस्कस कर रहे हैं, हमारे तीन इवेंट्स हैं, तो उसमें अगर हम एक आ, अच्छी फोटोग्राफी की बात करें जिसमें सिनेमेटोग्राफी और सब कुछ आता है, तो आप मिनिमम वन लाख तो उसका ऐड करके ही रखिए। तो फोटोग्राफी का हमने इसमें वन लाख ऐड कर लिया for all the three events, plus जो भी हमारे घर के रिचुअल्स होते हैं। अगेन मैक्सिमम कोई लिमिट नहीं है, जिसका जैसा प्रोफाइल है वो उतना ज़्यादा चार्ज कर रहा है फोटोग्राफर में भी। अब एड ऑन कॉस्ट में आपके क्या आ सकते हैं, कुछ तो आपके छोटे छोटे कॉस्ट होते हैं, मेहंदी आर्टिस्ट हो गए, ढोल वाले हो गए, जो कि आप उन सब का एक ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव थाउजेंड आप उसका रख सकते हैं। अब आते हैं मेकअप आर्टिस्ट पे। अगर मैं मेकअप आर्टिस्ट की कॉस्ट का आइडिया दूं आपको तो आप मान के चलिए कि wedding का जो भी है तो एक अच्छा मेकअप आर्टिस्ट आपका फिफ्टीन टू ट्वेंटी थाउजेंड से कम नहीं लेगा, सिर्फ wedding की बात कर रही हूँ। अगर तीन इवेंट हैं तो हम कहीं वो पैकेज वर्कआउट कर सकते हैं up to forty thousand, forty forty five thousand में तीनों इवेंट हम कवर कर सकते हैं। तो हम तीनों इवेंट के लिए अगर मेकअप आर्टिस्ट फोर्टी थाउजेंड इसमें मैं ऐड कर देती हूँ। इसमें आपका इन्विटेशन का बच रहा है। इनविटेशन आप प्रिंटेड भी कर सकते हैं, ई इनवाइट भी ले सकते हैं। प्रिंटेड अगर आप लेते हैं तो आप मान के चलिए एक फोर्टी रुपीज़ पर कार्ड से लेके आपको सिक्सटी रुपीज़ पर कार्ड के बीच में you can get a decent card. तो मैं इसका भी एक फिफ्टी रुपीज़ अगर पर कार्ड के उससे कैलकुलेट करूँ और हमारा जो कार्ड है हमें हंड्रेड चाहिए है, तो आपका ये हो गया five thousand rupees for card. ठीक है, बाकी तो आप हंड्रेड, हंड्रेड ट्वेंटी फाइव कितने का भी ले सकते हैं, वो पसंद आने के ऊपर है। और आजकल तो बहुत लोग कार्ड प्रिंट करा ही नहीं रहे हैं, सिर्फ ई इनवाइट से काम चला रहा है। And it's also a good idea, आप ई इनवाइट भी कर सकते हैं इंस्टेड ऑफ प्रिंटेड कार्ड्स। इसके बाद आप रिटर्न गिफ्ट या स्वीट्स में क्या डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं उसका कॉस्ट आ जाता है। आप अगर एक भाजी के बॉक्स की बात करते हैं तो वो ढाई तीन सौ रुपये पर बॉक्स से लेके थाउजेंड रुपीज़ पर बॉक्स तक कितना भी बन सकता है, वो डिपेंड करता है आप उसमें क्या मिठाई ले रहे हो, कितना नमकीन आइटम ले रहे हो, ड्राई फ्रूट्स का क्या ले रहे हो, तो वो बहुत पर्सनल है, वो डिपेंड करता है आपके ऊपर। तो ये आपका seventeen lakh twenty thousand means ये आपका एटीन लैक्स आया है किस wedding का, जिसकी हम अभी बात कर रहे थे, जिसमें हमने नाइन्टी रूम नाइट्स बुक करी हैं, फोर फिफ्टी गेस्ट का पर प्लेट बुक ऐड करा है, डेकोर ऐड करा है, डीजे का ऐड करा हुआ है, हमने मेकअप आर्टिस्ट का भी कर लिया है, फोटोग्राफी का भी कर लिया है। तो कुछ आपने मिसलेनियस एक्सपेंसेस भी ऐड कर रखे हैं इसमें, मेहंदी आर्टिस्ट के या ढोल वाले के। तो उसके बाद आपकी कॉस्टिंग इतनी आ रही है। बट ये कॉस्टिंग सिर्फ एक टेंटेटिव कॉस्टिंग है, ये आपकी बहुत सारी चीज़ों पे डिपेंड होती है। Again it depends on the number of guest जितने भी आपके फाइनल होंगे, it depends on the menu कि आप क्या मेन्यू ले रहे हो, क्या वेन्यू ले रहे हो, दोनों चीज़ों पे डिपेंड करता है। फिर आप डेकोर में क्या ले रहे हो इस पे डिपेंड करता है वो। आप ये सारी कॉस्ट आपकी आ, कुछ कम भी हो सकती है तो कुछ बढ़ भी सकती है। ये सिर्फ एक मैं टेंटेटिव आइडिया आपको दे रही हूँ। ये एक बहुत स्टैंडर्ड क्वेरी है, मैक्सिमम कॉल्स आती हैं उन लोग का इतना ही रिक्वायरमेंट होता है, थोड़ा बहुत कम ज़्यादा होता है, बट एक स्टैंडर्ड क्वेरी है ये, इसीलिए मैंने ये एज एन एग्जाम्पल ली है। और मुझे लगता है अब आपको एक फेयर आइडिया हो गया होगा कि हाँ आपकी wedding में कितने एक्सपेंस होने वाले हैं, कितना खर्चा आने वाला है, या कहाँ पे आपको ज़्यादा खर्चा करना है या कहाँ पे आपको कम खर्चा करना है, कितने गेस्ट आपके होने चाहिए, कितने नहीं होने चाहिए। तो इन सब चीज़ों का आइडिया आपको लग गया होगा मुझे लगता है। And for more such videos keep following my YouTube channel, please subscribe my channel, like my video and do share such videos with your family, with your friends who are getting married, जिनकी अभी आने वाले दिनों में शादी होने वाली है। I will be coming with more such videos. ऐसे बहुत सारे वीडियोस मैं लेके आने वाली हूँ जो कि मुझे लगता है कि आप लोग को बहुत हेल्प करेंगे। तो this is all for today. Happy wedding planning. Thank you so much. Good bye.